हाय गाइस, आज देखते हैं कि आप Cloudways में कोई सर्वर कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो ये एक सर्वर है, अब मेरे ये किसी काम का नहीं है। इस पर एक एप्लीकेशन भी अब मैं आपको अगर दिखाऊं, यहाँ पर एप्लीकेशन में चलते हैं। देखिए सोनम डब्ल्यू पी करके एक मेरा एप्लीकेशन इंस्टॉल, बट मेरे ये किसी काम का नहीं है, तो मैं इसको डिलीट करना चाहता हूँ इस सर्वर को। तो सर्वर डिलीट करने के लिए आपको जाना है यहाँ पर। हो सकता है कि आप नए इंटरफेस पे काम कर रहे हैं, पुराने इंटरफेस पे कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये दिखेगा आपको, यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको डिलीट का ऑप्शन मिलता है। अगर आप न्यू इंटरफेस पर हैं, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, मैंने ट्राई now में क्लिक किया और ये मुझे नए इंटरफेस पर रिडायरेक्ट कर रहा है। तो नए इंटरफेस पे मैं दिखा रहा हूँ because नए इंटरफेस हो सकता है कि भविष्य में यही आपको देखने को मिले, पुराना वाला ये लोग हटा दे जो अभी क्लासिक इन्होंने नाम रखा हुआ है। सो, नए वाले को ओपन होने देते हैं और फिर दिखाता हूँ कि किस तरीके से आप डिलीट कर सकते हैं। तो सर्वर मुझे यहाँ पर दिखाई देता है, यहाँ पर व्यू ऑल सर्वर्स में यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जितना भी सर्वर होगा वो सब आपको दिखाई देगा। तो बिल्कुल उसी तरीके से जो पुराना वाला है वही आपको देखने को मिलेगा, पर थोड़ा सा लुक फिर फील चेंज है और कुछ नहीं। सो यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। यहाँ पर आप डिलीट में क्लिक करेंगे, डिलीट में क्लिक किया, ये पूछता है कि there is always a reason for such decision, what's yours. तो क्या है आपका डिसीजन, क्यों आपने ये फैसला लिया डिलीट करने का, ये पूछ रहा है। तो हम लोग कहते हैं कि जो भी आपका डिसीजन हो आप यहाँ पर इसको बता सकते हैं। मेरे पास नो नीड, तो मुझे ज़रूरत नहीं है इस सर्वर की, तो मैं सिंपली यहाँ पर नो नीड में क्लिक करता हूँ और यहाँ पर ये डिलीट लिखने के लिए बोल रहा है, तो मैं इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और सिंपली Delete Server पे क्लिक करता हूँ। ये कह रहा है कि we will keep backup for fifteen days, ये पंद्रह दिन के लिए बैकअप करके रखेगा। अगर आप चाहें तो आप इसको रीस्टोर भी कर सकते हैं पंद्रह दिन के अंदर अंदर, वरना ये हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। You may remove it in case you need backup, please feel free to reach out, we keep it for fifteen days. तो पंद्रह दिन के लिए ये लोग रखते हैं, अगर आपको वापस चाहिए तो आप इन लोगों से संपर्क करके, इवन यहाँ पर देखिए रिकवर सर्वर का ऑप्शन भी आता है, आप यहाँ पर रिकवर में क्लिक करेंगे तो मुझे यहाँ डिलीटेड सर्वर जो है वह दिख जाएगा। फिर आप यहाँ सर रिकवर सर्वर में क्लिक करके इसको वापस से रिकवर भी कर सकते हैं इन केस अगर आपका आवश्यकता पड़ती है। उस केस में बस मुझे आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है because मैं तो इसको डिलीट ही करने वाला था। अभी डैशबोर्ड में चलते हैं, कोई भी सर्वर नहीं है मेरा, यहाँ पर देख सकते हैं कि जीरो सर्वर कोई नहीं। अभी मुझे सर्वर क्रिएट करने का यहाँ पर मौका मिल रहा है पर मुझे क्रिएट नहीं करना है। सो दोस्तों ये है सर्वर कैसे हम डिलीट करेंगे Cloudways में, बोलिए सभी को समझ में आ गया होगा। अगर Cloudways से कोई सर्विस परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, उस लिंक को क्लिक करके परचेस कीजिएगा। साथ में ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी आपको मिलेगा, एक ऐसा एक Promo Code भी आपको दे दूंगा, वहीं पर आपको मिल जाएगा। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।